पुणे हादसे के नाबालिग आरोपी पर बालिग के तौर पर केस चले या नहीं, इस पर Juvenile Justice Board ने अभी कोई फैसला नहीं किया है। लेकिन अपने पिछले फैसले को बदलते हुए बोर्ड ने आरोपी को 5 जून तक रिमांड होम में भेज दिया है।
अगर किसी नाबालिग को child in conflict in law को अरेस्ट होती है या उसके ऊपर कोई एफआईआर होती है, उसके एक महीने के बाद थर्टी डेज में चार्जशीट फाइल करते इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज। चार्जशीट फाइल होने के बाद और दो महीने की प्रोसीजर है जिसमें उसका psychological assessment, social behaviour, de addiction, ये सारे पैरामीटर्स टेस्ट किए जाते हैं। उसके लिए उस माइनर को या उस child in conflict in law को किसी भी रिहैब होम में रहने की आवश्यकता नहीं है। There is no prescription of that in the law. उस चीज़ के लिए अगर वो रिहैब होम से बाहर भी है फिर भी इन्वेस्टिगेशन कंटिन्यूड रहेगा। उसके बावजूद Juvenile Justice Board उसके पैरामीटर्स चेक करते रहते हैं क्योंकि उनके पास रिपोर्ट्स और कंप्लायंस रिपोर्ट्स फाइल होनी होती है। और उसके बाद मतलब आज से कम से कम 90 डेज के बाद वेदर द पर्सन जो कंसर्न सीसीएल है, child in conflict with law, उनको एडल्ट करके ट्रीट करेंगे या माइनर करके ट्रीट करेंगे, ये प्रोसीजर 90 दिनों के बाद आएगी।
सत्रह साल के इस नाबालिग को पिछली बार उसके दादा के आश्वासन के बाद जमानत मिली थी कि आरोपी को बुरी संगत से दूर रखा जाएगा। सिर्फ साढ़े सात हजार के मुचलके पर यह जमानत मिली, जबकि इस शख्स की porsche से दो लोगों की जान चली गई। उधर बुधवार को कोर्ट में पेशी के वक्त नाबालिग आरोपी के पिता पर स्याही फेंकने की कोशिश हुई। इसके पीछे पुणे का एक संगठन बताया जा रहा है। फिलहाल जिला अदालत ने पिता को 24 मई तक पुलिस हिरासत में भेजा है। हालांकि पुलिस सात दिन की रिमांड चाहती थी। पुलिस ने ये जानकारी भी दी कि उसने शिरडी में होने की बात कहकर गुमराह किया, जबकि वो औरंगाबाद में था। इस मामले में पब के मालिक और मैनेजर सहित पांच लोगों को गिरफ्तार किया गया है। उन पर नाबालिग को शराब परोसने का आरोप है। पुलिस ने इनकी सात दिन की हिरासत ली है। ये भी मालूम किया जाना है कि इन्होंने किसकी सदस्यता पर यहां प्रवेश किया था।
पुणे की कल्याणी नगर में हुए हादसे में दो बेकसूरों ने अपनी जान गंवा दी। अब इस मामले को लेकर देश भर में राजनीति हो रही है। वहीं राजनेता अपनी राजनीतिक रोटी सेकने में इतने व्यस्त हैं कि अभी भी किसी भी मृतक के परिजन को मिलने का समय उनको नहीं मिल पाया है। कैमरामैन प्रवीण रोहित के साथ पारस दामा, NDTV India, पुणे।
वहीं पुणे पुलिस ने Juvenile Justice Board में ही समीक्षा याचिका दायर कर आरोपी के खिलाफ किसी बालिग की तरह केस चलाने की मांग की है। इस मामले में Juvenile Justice Board अपना फैसला 5 जून को सुनाएगी।
पुणे के पुलिस कमिश्नर हमारे साथ हैं। सर, पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज पूरे इस मामले में शनिवार से जो मामला शुरू हुआ था वो आज जाके कहीं ख़त्म होता दिख रहा है। इस पूरे मामले में पाँच जून तक जो है वो माइनर को रिमांड होम में भेज दिया है, चिल्ड्रन रिमांड होम में। सर, सबसे पहला सवाल यही होगा, क्या बेल की प्रक्रिया थी और क्या बेल मिली है या नहीं मिली है, क्योंकि इस बात को लेकर बड़ी कन्फ्यूजन है अभी भी।
देखिए, हमने संडे को दो एप्लीकेशन कोर्ट में मूव किया था। एक किया था कि ये एक हीनस क्राइम है और जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के सेक्शन 15 के अंतर्गत इसको एडल्ट की तरह ट्रीट किया जाए। हमने सेकेंड एप्लीकेशन किया था कि जिस समय तक इस पे निर्णय नहीं होता है उसको 14 दिन के लिए रिमांड ऑब्जर्वेशन होम में भेजा जाए। ये दोनों एप्लीकेशन हमारा उस दिन डिसअलाउ किया गया था। एडल्ट के ट्रीट करने वाले एप्लीकेशन को दफ्तरी दाखिल किया गया था। हमने उस पर रिवीजन किया। आज रिवीजन में हमको फेवरेबल ऑर्डर दोनों काउंट पे मिला। एडल्ट ट्रीट करने की एप्लीकेशन पे जो कि दफ्तरी दाखिल की गई थी उसको खोला गया है। उसमें आरोपी के आरोपी को 24 मई तक अपना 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 से दाखिल करने के लिए समय दिया गया है। जो हमारा जो उनको बेल मिला था और जो वो खुला उसका मूवमेंट था उसको मॉडिफाई किया गया है और अब उसको ऑब्जर्वेशन होम में भेजा गया है। तो दोनों ही काउंट पे हमको यश मिला है। अभी रिटर्न जो जो रिमांड किया गया है उसको ऑब्जर्वेशन होम में, उसका रिटर्न ऑर्डर हमारे पास प्राप्त नहीं है। ओरल ऑपरेटिव ऑर्डर हमको कम्युनिकेट किया गया है। डिटेल ऑर्डर के बाद उस पर डिटेल अपनी प्रतिक्रिया मैं दे पाऊंगा।
और सर, सबसे महत्वपूर्ण सवाल अभी भी ये बना हुआ है कि जो ब्लड टेस्ट किया गया था वो ब्लड टेस्ट की रिपोर्ट्स अभी तक क्यों नहीं आए हैं सर?
ब्लड टेस्ट की रिपोर्ट्स अभी तक नहीं आई है। हम उसको एक्सपेडाइट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मैं बार-बार प्रसार माध्यम के मार्फत से बता रहा हूं कि ब्लड रिपोर्ट इसमें बहुत महत्व नहीं रखता है। ये केस हमारा under the influence of alcohol गलती से उसके से एक्सीडेंट हो गई और लोग मर गए, और ये एक 304 अ का केस है। ये हमारा केस ही नहीं है। हमारा केस है कि ये 304 है, ये culpable homicide amounting to murder का केस है। इसमें उसको फुल नॉलेज था कि उसकी जो कंडक्ट थी, एक बार में जाके पार्टी करता है, दूसरे बार में जाके पार्टी करता है, बिना नंबर प्लेट के गाड़ी लेता है, उस गाड़ी को रैश तरीके से ओवर स्पीड में वो एक नैरो सड़क पे जहां पे लोग हैं वहां पे वो चलाता है। वो फुली सेंसेस में था और उसको ये नॉलेज था कि उसके इस एक्ट से लोगों की जान जा सकती है। इस तहत ये कार्रवाई, ये घटना उससे हुई है। हमारा केस 304 का है जिसमें 10 साल की सजा है।